दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं neutral और earthing के बारे में कि neutral क्या होता है और earthing क्या होता है। क्योंकि अभी तक कुछ लोगों को ये पता है कि जो हमारे घर में सप्लाई आती है उसमें एक तो फेस वायर होता है, दूसरा होता है हमारा earthing, और इन दोनों वायर से जो भी हमारे घर के उपकरण हैं वो चलते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता है, क्योंकि ये ज़्यादातर उन लोगों को पता है जो ज़्यादा गांव से रिलेटेड होते हैं, उन्हें ये पता होता है कि जो सप्लाई है वो सिर्फ हमारी अर्थ फेस पर चलती है। उन्हें neutral के बारे में कुछ भी पता नहीं होता है कि neutral क्या होता है और क्या यूज़ होता है neutral का। तो आज हम आपको इसकी complete जानकारी देने वाले हैं कि neutral क्या होता है, अर्थ क्या होता है और किनका कहाँ कहाँ पर यूज़ होता है। तो आज आपको इसमें complete जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, बात करें neutral की, तो जो हमारा सप्लाई आती है, जो हमारे जो घर के पास में जो भी पोल लगा होता है, खम्भा लगा होता है, उससे जो हमारे मीटर में दो वायर आते हैं वो एक तो फेस होता है और दूसरा होता है हमारा neutral. आपका वहाँ पर कोई भी earthing नहीं आती है। तो ये दोनों वायर से हमारी जो सप्लाई है वो चलती है, जो भी हमारे उपकरण होते हैं वो चलते हैं। अगर हम बात करें neutral की कि neutral का क्या काम होता है, तो देखिए जैसे हमारा जो एक वायर में फेस आ रहा है तो उस वायर में करंट होता है। तो जैसे हम कोई भी उपकरण चलाते हैं तो वो क्या करता है, जो करंट है उस उपकरण में होते हुए और फिर हम उसमें neutral वायर को कनेक्ट करते हैं तो उससे वो रिटर्न आ जाती है। जो भी करंट वहाँ से जाती है वो neutral वायर से रिटर्न हो जाती है, जहाँ से हमारा फेस आ रहा है, करंट आ रही है, वो वहीं चली जाती है। तो अगर हम neutral को कनेक्ट नहीं करेंगे तो हमारा कोई भी उपकरण है वो नहीं चलेगा। अगर हम एक वायर को कनेक्ट कर देंगे तो हमारा जो उपकरण है या फैन है वो चलेगा नहीं। तो क्या होता है, जो हमारा neutral होता है वो जो जहाँ से ट्रांसफार्मर से पहले हमारा जो फेस आ रहा है, जहाँ से करंट आती है, तो वहीं पर जैसे हमारे तीन फेस होते हैं तो उसको हम जब डिस्ट्रीब्यूशन जो ट्रांसफार्मर होता है उसको स्टार में कनेक्ट करते हैं तो वो तीनों फेसों को एक जगह शॉर्ट जब किया जाता है तो वहाँ पर एक neutral पॉइंट प्राप्त होता है और उस neutral पॉइंट को क्या किया जाता है, वहीं पर ट्रांसफार्मर के पास में वहाँ पर उसको अर्थ कर दिया जाता है, वहाँ पर ग्राउंडिंग की जाती है, earthing की जाती है और उससे कनेक्ट कर दिया जाता है। तो जो भी हमारा यहाँ से फैन या जो भी उपकरण है उसमें से जो करंट जाएगी वो जाते हुए रिटर्न होके जो हमारे ट्रांसफार्मर के पास neutral पॉइंट होगा उसमें जाएगी और वो वहाँ पर कनेक्ट होता है earthing से। तो जो भी हमारे करंट है वो earthing में चली जाएगी, ग्राउंड हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये neutral वर्क करता है। तो अब बात करें earthing से, तो earthing से भी हम जो भी घर के उपकरण हैं उनको चला सकते हैं।
लेकिन ये उसका सही यूज़ नहीं है, ये गलत यूज़ होता है जो हमारा सेफ्टी के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। तो आपको हम इसका सही यूज़ बताएंगे। पहले हम आपको बता देते हैं कि इससे भी हम कैसे चला सकते हैं, जो earthing होती है उससे कैसे चलाया जाता है कोई भी उपकरण। और गांव में जो गांव में बहुत दूर दूर से सप्लाई लेके आते हैं, कई जगह देखा होगा गांव में सप्लाई नहीं है तो वो किसी दूसरे गांव से सप्लाई को लेते आते हैं। तो वो क्या करते हैं, अगर वो neutral फेस की सप्लाई को लेके आएंगे तो पता चला वो एक किलोमीटर दूर से सप्लाई को लेके आ रहे हैं। तो जब वहाँ से लेके आएंगे तो वहाँ पर बहुत सारे वोल्टेज है वो ड्रॉप हो जाएंगे उनके, तो जो उपकरण है वो सही से नहीं चल पाते। तो वो क्या करते हैं, वहाँ से जो सप्लाई लेके आएंगे वो फेस टू फेस सप्लाई लेके आएंगे, दोनों फेस वहाँ से लेके आएंगे और अपने घर के पास में एक जगह पर गड्ढा करेंगे और वहाँ पर कोई भी रॉड है वो गड़ा देंगे और वहाँ से एक वायर कनेक्ट करके जो फेस है उससे एक वायर लेंगे और जो earthing है उससे एक वायर को कनेक्ट कर देंगे और उससे वो अपने घर की बिजली को चलाते हैं। तो ऐसा भी होता है, कर सकते हैं। तो वो क्या करते हैं, उससे वोल्टेज ड्रॉप ना हो और जो लास्ट में हमें जो वोल्टेज चाहिए उतना वोल्टेज मिल जाए, तो वो उससे उपकरण उनके चलते रहते हैं। तो ऐसा नहीं होता है, आपका neutral मेन होता है, neutral से और फेस से आपको चलाना होता है कोई भी उपकरण है। और जो आपका earthing होता है वो आपका सेफ्टी पर्पस के लिए होता है, तो वो हम आपको बताने वाले हैं। तो देखिए, जैसे आपका कोई भी उपकरण है, जैसे आपका कूलर हुआ, फ्रिज हुआ, ये जो बड़े-बड़े उपकरण होते हैं जिसकी मेटेलिक बॉडी होती है, जो कि मेटल की होते हैं, लास्ट की जो बॉडी होती है, तो उसमें क्या होता है, जैसे आपने वहाँ पर neutral और फेस की सप्लाई उसको दी, तो क्या हुआ कि कोई भी अगर मोटर है, वो मोटर हुई या हमारा जो कूलर है वो ख़राब हुआ और जो उसका अर्थ वायर, जो फेस वायर था वो कनेक्ट हो गया है उसकी बॉडी से। तो जब उसकी बॉडी से कनेक्ट होगा तो जो फेस है वो उसकी पूरी बॉडी में रन करने लगेगा और जैसे ही वो उसमें रन करेगा तो अब हम वहाँ पर जाएंगे और जैसे भी या कूलर हुआ या फ्रिज हुआ उसको टच करेंगे तो जो करंट है वो हमें लगेगा। तो क्या होता है, जो करंट होती है वो ज़मीन में जाने की पूरी कोशिश करती है, क्योंकि उसे ज़मीन में जाना होता है। जैसे ज़मीन है वो हमारी ग्रेविटी रहती है, तो जैसे कोई भी चीज़ है उससे अट्रैक्टिव रहती है, उसके अंदर जाना चाहती है। जैसे हम कोई पत्थर ऊपर उछाले तो वो बहुत ही स्पीड से नीचे की साइड जाएगा, ज़मीन की साइड आएगा। इसी प्रकार से जो करंट होती है वो भी ज़मीन के अंदर जाना चाहती है। तो वो क्या करती है, जब हम उस बॉडी को टच करते हैं तो वो करंट है वो हमारे शरीर के द्वारा ज़मीन में पहुंच जाती है और चली जाती है। तो इसीलिए हमें जो करंट के हैं वो झटके लगते हैं। तो जो हमारा earthing होता है वो क्या सेफ्टी प्रोवाइड करता है हमारे लिए, जो हम सेफ्टी पर्पज़ से इसका यूज़ करते हैं। तो देखिए, जो भी करंट होती है वो एक सरल रास्ता चुनती है ज़मीन में जाने का, जिसमें उसका रेजिस्टेंस है वो बहुत ही कम हो, उस रास्ते को वो चुनेगी और ज़मीन में जाएगी, क्योंकि जाना उसको ज़मीन में ही है। क्योंकि हम जो ट्रांसफार्मर है वहाँ पर जो neutral पॉइंट है उसको भी वहाँ पर ग्राउंड करके रख रहे हैं, तो वो करंट तो जाएगी ज़मीन के अंदर ही।
तो वो जो रास्ता उसको सरल लगता है उसी रास्ते से वो जाती है। तो जो earthing क्या होता है, हम उसके लिए वो सरल रास्ता बना देते हैं, क्योंकि जो हमारी बॉडी का जो रेजिस्टेंस होता है वो अगर नॉर्मल बॉडी है तो उसमें हमारा एक हज़ार ओम के करीब रहता है। तो जो earthing होती है, जो हम earthing करते हैं, अगर आपकी प्रॉपर earthing है तो उसका रेजिस्टेंस है वो छः सात ओम के करीब रहता है। और जो ट्रांसमिशन लाइन है वहाँ पर तो इस प्रकार जो भी सब स्टेशन होते हैं या ट्रांसमिशन लाइन जहाँ पर होती है, पावर सब स्टेशन होते हैं, वहाँ पर earthing को इतना मजबूत किया जाता है कि वहाँ पर जो रेजिस्टेंस है वो एक ओम से भी कम होना चाहिए, वही सबसे अच्छी earthing मानी जाती है। तो वो क्या करती है, जैसे हमारा एक हज़ार ओम हो गया हमारी बॉडी का रेजिस्टेंस, और हमने अपने घर के लिए earthing कर रखा है, और वो earthing को जो भी मेटेलिक बॉडी है जहाँ जहाँ पर earthing को यूज़ करना है उससे हमने उस वायर को बॉडी से कनेक्ट कर दिया है। तो जब भी वहाँ पर लीकेज करंट होगा, जो फेस वायर है वो बॉडी से टच होगा, तो जो करंट है वो earthing के द्वारा ज़मीन में चली जाएगी। और जो हमारा बॉडी का रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो हम उस मेटेलिक बॉडी को कैसे भी टच कर लें, वो करंट है वो हमें नहीं लगेगा। तो इस सेफ्टी पर्पस से जो earthing है उसका यूज़ किया जाता है। तो earthing कैसे करते हैं वो हम आपको किसी और वीडियो में बताएंगे कि earthing को कैसे किया जाता है, कितने प्रकार की earthing की जाती है। तो जो earthing का रेजिस्टेंस है, हम कोई भी earthing करें तो कोशिश करें जो earthing का रेजिस्टेंस है वो कम से कम हो, जितना रेजिस्टेंस कम होगा उतना ज़्यादा सेफ्टी हमें उससे मिलेगी। तो इस प्रकार से आपको neutral और earthing के बारे में पता लग गया होगा कि neutral क्या होता है और अर्थ क्या होता है। तो जो हमारा मेन सप्लाई आती है, घरों में आती है जो मीटर तक, वहाँ पर एक तो neutral आता है, एक फेस आता है, और जो earthing होती है वो हम अपनी सेफ्टी के लिए करते हैं, हर कोई नहीं करता है। जो इस चीज़ को समझते हैं और उन्हें ज़रूरत रहती है वो अपने घर पर earthing को करवाते हैं, और जो भी मेटल बॉडी वाले जो भी उपकरण होते हैं उसको वहाँ पर earthing करके रखते हैं, जिससे कि उन्हें करंट ना लगे। तो इस प्रकार से इसका यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर ज़रूर करें, और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, कोई भी इसका पैसा नहीं लगना है। और अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको इससे रिलेटेड वीडियो आगे भी इस प्रकार की वीडियो मिलती रहेंगी, जो शायद आपको बहुत ही हेल्पफुल हो सकती हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।